बैरिस्टर Asaduddin Owaisi का बयान। बैरिस्टर Asaduddin Owaisi ने टीवी नौ डिजिटल पर इंटरव्यू देते हुए कहा कि भारत में ऐसे कई मामले खुलेंगे जहां संघ परिवार के विचारों को बढ़ावा देने वाले संगठन अपने दावे पेश करेंगे। उन्होंने कहा कि यह सब एक योजनाबद्ध तरीके से किया जा रहा है ताकि अल्पसंख्यकों को निशाना बनाया जा सके। ओवैसी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ऐसे मुद्दों को हवा दी जा रही है जो देश की एकता और अखंडता के खिलाफ है। यह फैसला न्याय के सिद्धांतों के बजाय आस्था के आधार पर दिया गया था और इसी वजह से आज ये हालात पैदा हो रहे हैं। मस्जिदों पर संघ परिवार के दावे में ओवैसी ने आगे कहा कि उस तरह के नारों का भी असर है जो यहां संभल में भी देखने को मिला। दिख के बीजेपी, आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, जितने भी आरएसएस की विचारधारा के संगठन हैं, उन सब का मानना यही है कि जहां-जहां मस्जिदें हैं उनको कैसे हम हासिल कर सकते हैं। वक्फ बिल को जो लाया गया है वो भी इसी कड़ी का हिस्सा है। बाबरी मस्जिद का फैसला और उसके असर अब। उन्होंने कहा कि मैं पुकार पुकार कर कह रहा हूं कि जब से बाबरी मस्जिद राम मंदिर का जजमेंट आया, पब्लिकली ऑन रिकॉर्ड कहा हूं कि उस जजमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट के उस गलत फैसले की वजह से भारत में अब ऐसे कई मुद्दे खुल जाएंगे जहां पर संघ परिवार से ताल्लुक रखने वाले संगठन यह दावा करेंगे कि यहां मस्जिद नहीं थी। और ऐसे कई मिसालें आप भी दे सकते हैं, मैं भी दे सकता हूं। यह सब उस गलत जजमेंट की बुनियाद पर हो रहा है जो आस्था की बुनियाद पर दिया गया था।